दोस्तों, आज हम बात करने वाली ai यानी कि artificial intelligence के बारे में। चाइना के अंदर बहुत सारे स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे कैमरास लगे हुए हैं डिफरेंट एंगल्स के ऊपर, ताकि पता चल सके पीछे बैठे स्टूडेंट्स जो हैं वो काम कर रहे हैं या अपने मोबाइल के ऊपर गेम्स खेल रहे हैं। और यहाँ तक ही नहीं, गूगल का गूगल सर्च इंजन, एप्पल का सीरीज, अमेजोन का अलेक्सा और नेटफ्लिक्स के मूवी रिकमेंडेशन, ये सारी की सारी टेक्नोलॉजीज यानी कि ai artificial intelligence के ऊपर बेस्ड है। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ऐसी ही लेटेस्ट Technology videos के लिए। दोस्तों, ai यानी कि artificial intelligence की शुरुआत जो है वो 1914 से लेकर 1950 के दौरानिया में हुई थी। इसका बेसिक मतलब ये है कि एक कंप्यूटर्स को एक आर्टिफिशियल दिमाग दे देना। जैसे कि एक छोटा बच्चा होता है, उसको लैंग्वेजेस वगैरह सिखाते हैं जब वो बचपन में होता है, जैसे जैसे वो बड़ा होता है डिफरेंट एक्टिविटीज़ के हिसाब से उसके पेरेंट्स उसको बहुत कुछ सिखाते हैं। स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ में वो पूरी लाइफ जो है वो सीखता ही रहता है। ऐसी ही कंप्यूटर्स टेक्नोलॉजीज़ में भी ai का बहुत ही अहम किरदार है। ai को एक प्रोफेशनल डेटा हम प्रोवाइड करते हैं, उसके अगेंस्ट ही वो कंप्यूटर टेक्नोलॉजीज़ में अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर बनाता है। अब यहाँ पे हम रुक के थोड़ा सा जान लेते हैं ai और नॉर्मल टेक्नोलॉजी के रिलेटेड क्या डिफरेंसेस हैं। नॉर्मल टेक्नोलॉजी की बात करें तो हमारे पास M S Word, Excel, PowerPoint, InPage और Filmora एडिटिंग के रिलेटेड जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं वो इंक्लूड हैं, उनको हम यूज़ कर सकते हैं नॉर्मल टेक्नोलॉजी में। उसमें कुछ स्पेशल इंप्रूवमेंट्स जो हैं वो अपडेट्स तो आ सकती हैं, लेकिन उसमें कुछ अजाफी शक्तियाँ नहीं आ सकती जैसे कि ai intelligence के रिलेटेड है। जैसे कि एम एस वर्ड को देख लें, उसमें जितनी मर्जी असाइनमेंट्स बना लें आप, उसमें जितनी मर्जी प्रेजेंटेशन, लेकिन उसमें कोई स्पेशल इंप्रूवमेंट नहीं आएंगी, उसमें कोई स्पेशल शक्तियाँ नहीं आएंगी। कुछ फंक्शंस उसके अपडेट हो सकते हैं, लेकिन उसी हिसाब से ai का मुकाबला वो नहीं कर सकता। और अगर हम ai की बात करें तो ai के जो कैमराज हैं, जो कि एक बेसिक लेवल के ऊपर टेक्नोलॉजी है उसकी, ai के जो कैमराज हैं अगर वो रोड के ऊपर लगे हों, जितनी भी गाड़ियां नीचे से गुजरें वो सारे का डेटा अपने पास स्टोर करता जाता है और उतना ही स्ट्रांग होता जाता है। इसलिए उसमें स्पेशल इंप्रूवमेंट खुद ब खुद आती रहती है क्योंकि उसको डेवलप ही उसी हिसाब से किया गया है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन निकल के आता है कि ai के पास इतना ज़्यादा डेटा हो जाना, क्योंकि यहाँ पे हम यूट्यूब यूज़ कर रहे हैं, इंस्टाग्राम भी यूज़ कर रहे हैं, व्हाट्सएप भी यूज़ कर रहे हैं और बहुत सारे और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ कर रहे हैं, तो ai को इतना स्ट्रांग हो जाना चाहिए कि वो एक इंसान से भी बेहतर काम सर अंजाम दे सके। तो यहाँ पे ai और नॉर्मल टेक्नोलॉजी को समझने के लिए हम बात करेंगे ai की टाइप्स के बारे में। तो यहाँ पे हमारे पास दो टाइप्स निकल के आती हैं जो कि ai की टाइप्स हैं। उसमें narrow ai होता है एक और दूसरा होता है general ai। General ai बहुत सारे काम कर सकता है, बहुत सारे एडवांस फीचर्स ऑटोमेटिकली अपने अंदर स्टोर्ड कर सकता है, उससे परफॉर्म कर सकता है और ईच इन एवरीथिंग काम सरंजाम दे सकता है जो कि एक ह्यूमन नहीं कर सकता। अगर general ai की बात करें तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, और अगर हम ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन्स क्या कर सकते हैं, ह्यूमन्स खाना बना सकते हैं, उसे खा सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं, गाना गा सकते हैं, कुकिंग कर सकते हैं, ईच इन एवरीथिंग वो कर सकते हैं। लेकिन जो general ai है वो ये सारे काम नहीं कर सकती, वो स्पेशल काम करने के लिए ख़ुद इंसान ने, ह्यूमन ने डेवलप किया है और जिस हिसाब से उसके अंदर डेटा इंक्लूड किया है वो उस हिसाब से काम करेगा। अगर हम बात करें narrow ai की तो उसमें यूएस का डेटा होता है, वो यूएस के डेटे के हिसाब से परफॉर्म करना है। Let's suppose अगर हम इस चीज़ की एग्जांपल से इस चीज़ को समझ रहे हैं, अगर उसमें यूएस की सड़कों का डेटा है, let's suppose कि टेस्ला गाड़ी है तो टेस्ला के अंदर यूएस का डेटा इंक्लूड किया है कि यहाँ यहाँ ये ये लोकेशन है, इसको ऑटो पायलट इसका ओपन करके हम इसको रन कर सकते हैं। तो जैसे वो रन यूएस की सड़कों के ऊपर अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकता है। लेकिन अगर टेस्ला को इंडिया में, पाकिस्तान में या पाकिस्तान के किसी भी ऐसे विलेज एरिया में उसको रन किया जाए तो टेस्ला चलने की बजाय रुक जाएगी। तो इसीलिए narrow ai और general ai में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। दोस्तों आज की वीडियो में आपने जाना कि जो ai है उसके पास कंप्यूटेशनल पावर तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो इंसानों की तरह काम नहीं कर सकती। और जहाँ पे अगर हम दूसरी narrow ai की बात करें तो उसमें वो अपने हिसाब से काम कर सकती हैं जो कि उनको डेटे के हिसाब से परफॉर्म किया गया है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको भी वीडियो पसंद आई होगी और ai यानी कि artificial intelligence के बारे में आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चला होगा। अगर आप इसके रिलेटेड और डिटेल से वीडियोस चाहते हैं और डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ऐसी ही लेटेस्ट Technology videos के लिए।